विनम्र भाव से पहले तो आप मेरा प्रणाम स्वीकार करें। और तकलीफ़ इस बात की है कि आज एकांत में आने का सौभाग्य रहा। आप देख सकते हैं इधर है प्राकृतिक और आज ऑक्सीजन की कमियां है, तो इसलिए थोड़ा सा ऑक्सीजन का मैंने देखा कि ऑक्सीजन में रह के ऑक्सीजन के साथ प्राकृतिक के साथ जो ऑक्सीजन मिल जाता है, शायद वो अस्पताल में भगवान न करे कि किसी को अस्पताल वाला ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़े। तो चलिए लेके चलते हैं दोस्तों और कहानी आज के बताते हैं कि कल मैंने एक वीडियो परसों किया था। वीडियो यूँ किया था, भैया हम क्या करें, कैसे करें, मेरी आवाज़ को दबाई जा रही है, आखिर मैंने गुनाह क्या किया है? गुनाह यही किया है कि मैंने सत्य बोलना चालू कर दिया है। अगर सत्य बनना बोलना गुनाहगार है तो मैं गुनहगार हूँ। मैंने किया यही था, बस एक छोटा सा वीडियो किया था कोरोना वायरस पे। एक वैद्य जी थे, वैद्य जी मैं क्लिप देख रहे होंगे, क्लिप चल रहा होगा। एक वैद्य जी थे, वैद्य जी क्या होता है कि आ, दावा किए कि मैं कोरोना वायरस की दवा दे दूंगा। अब इसमें मेरा क्या कसूर है? अगर डॉक्टर कह रहा है कि मैं सही कर दूंगा तो डॉक्टर समझे। मैंने सत्यता दिखा दी, YouTube पर से किसी ने मेरा वीडियो डिलीट करवा दिया। तकलीफ़ इस बात का नहीं है कि मेरा वीडियो डिलीट करा दिया, तकलीफ़ इस बात का है कि आखिर सत्यता दिखाने पर क्यों ऐसा होता है। जो सत्य बोलता है उसे डिलीट करा दिया जाता है। आखिर ऐसा कौन कर रहा है? आ, सच्चाई रहा कहीं ना कहीं, कमियां सब में है, मैं ये नहीं कहता, कमियां हमारे में भी है, कमियां सभी में है। जो बनाने वाला था वो अब उस वैद्य को मैं क्या कहूँ, उस वैद्य ने चिल्ला के बोला कि है ऐसा है। और आपको मैं बताता चलूँ कि ये प्राकृतिक चीज़ें हैं और इस तरह से तमाम तरह की बातें हैं कि जिसको आप समझ सकते हैं। और मैं बताता चलूँ, आप बहुत सारा प्यार आशीर्वाद देते हैं। आ, कल से जो दुबे जी ने वीडियो आ, मेरा डाला है, मैं दुबे जी का आभार प्रकट करता हूँ। सच्चाई है दोस्तों कि कहीं ना कहीं उनका प्यार है। यहाँ से लेके एक ज़िले, एक गांव का व्यक्ति अगर आ, दूर तक जाता है, आउट ऑफ स्टेट तक जाता है, एक कहानी लिखता है, तो ये कहीं ना कहीं है। तो मैं बताता चलूँ कि वो वीडियो डिलीट कर दिया गया। YouTube में कितना मेहनत करके वो वीडियो तीस हज़ार के नियर अबाउट जा रहा था और उस वीडियो को डिलीट कर दिया गया। साहब बताइए, मैं मेहनत करता हूँ, आखिर उस वीडियो को क्यों डिलीट किया गया, वजह क्या थी? मैंने यही कर दिया। अब मैंने क्या किया, मैं क्लिप दिखा रहा हूँ, क्लिप में देखिए कि यही था कि अब कोई मरने मरेगा नहीं, कोरोना वायरस की दवा मिल गई। ये इसमें मेरा क्या कसूर था? मैंने उस वैद्य जी से बोला तो वैद्य जी ने छाती ठोक के कहा कि मैं दावा करता हूँ, दावा किया कि कोरोना वायरस मर जाएगा हमारी दवा से। तो वैद्य जी का वीडियो चला, जैसे ही कोरोना त्राहिमाम त्राहिमाम पड़ा हुआ है कि कब किसको मौत के मुंह में जाना पड़े कोई नहीं जानता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, कई वीडियो ऐसा चला, मेरा एक दो वीडियो ऐसे डिलीट कर दिया गया। आप जानते हैं कि वीडियो करने में कितना समय लगता है और क्या-क्या करना पड़ता है। सुबह निकल के शाम को जाना, घर पे बिन खाए पिए घूम कर वीडियो करना मामूली बात नहीं है। आज मैं ऑक्सीजन के गोद में हूँ, ऑक्सीजन ने मुझे गोद लिया है और मैं ऑक्सीजन ऐसे गांव, ऐसे ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करता हूँ। भले ही आज बहुत लोग, बहुत स्टेट, बहुत कंट्री मुझे देखता है, लेकिन एक मैं छोटा से गांव से निकला हूँ और छोटे से गांव से निकलकर आउट ऑफ स्टेट में जाकर एक पंचम लहरा, इसमें आप लोग का आशीर्वाद है, कहीं ना कहीं श्रेय है। और मैं श्रेय और संस्कार घर से मिलता है। दोस्तों हमारे घर वालों ने ये श्रेय, श्रेय संस्कार दिया है कि सबको सद्बुद्धि की कामना करनी है। ऐसा नहीं है कि हम किसी के खिलाफ करें, किसी के खिलाफ बोलें, हाँ, लेकिन जहाँ गलत होगी वहाँ खिलाफ किया जाएगा। वजह यही रहा। और उस वीडियो से अगर लगता होगा कि मैंने गलत किया है तो आप कमेंट करके बताएंगे और मैं क्लिप चलाऊंगा। और क्लिप आप देख भी रहे हैं कि YouTube से मेरा video डिलीट कर दिया गया। आखिर इसमें क्या कसूर था कि YouTube से मेरा video डिलीट कर दिया गया। और अगर अपनी सत्यता लोग दिखाते हैं तो उनको मिटाया जाता है, ऐसा क्यों होता है? सत्य दिखाने पे अगर, अ, मिटाया जाता है, गुनहगार साबित किया जाता है, तो मैं कबूल करता हूं कि मैं गुनहगार हूं। किसका गुनहगार हूं आप दर्शक देखने वाले समझ सकते हैं मैंने किया क्या है। तो आज के लिए बस इतना ही, बने रहे मेरे वीडियो के साथ। मैं हूं जितेंद्र दिव्यांग और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel JOSH Express. नमस्कार दोस्तों। बस बस
देखिए बन गया पाँच मिनट का बहुत।